नमस्कार, कैसे हैं आप? दांव पेच के माहिर, खुद को पढ़ा लिखा कहने वाला केजरीवाल अब पूरी तरह से शिकंजे में है। जिस संजय सिंह के नाम पर केजरीवाल सबसे ज्यादा कूदते थे, उसी संजय सिंह ने केजरीवाल को पूरी तरह से फंसा दिया है। delhi high court में अपनी जमानत के बचाव में संजय सिंह ने अपने गुरु घंटाल को पूरी तरह से तबाह कर दिया है। delhi high court ने संजय सिंह की जमानत की जब लंबी जिरह को सुनी, 31 जनवरी को आदेश सुरक्षित रखा। उसके बाद फैसले में जो टिप्पणी की उसने संजय सिंह की ही नहीं केजरीवाल की मुश्किलें बढ़ा दी। दरअसल संजय सिंह को यह समझ में आ गया कि अब उसका पूरा करियर केजरीवाल के चक्कर में दांव में फंस गया है। वो भले ही राज्यसभा का सांसद बन गया, लेकिन केजरीवाल उस पर पूरी तरह से खेल गए हैं। सिसोदिया लगातार लंबे समय से जेल में रहने के बाद भी केजरी को शिकंजे में नहीं फंसाया, लेकिन शातिर संजय सिंह चालाकी करते करते अपने गुरु घंटाल को ही फंसा गया। संजय सिंह को अब यह समझ में आने लगा है कि केजरी से दोस्ती के नफे नुकसान के सौदे में वो अब लंबा जा रहा है। ऐसे में संजय सिंह ने अपने पूरे आरोप से छुटकारा पाने के लिए केजरी को पूरी तरह से फंसा दिया। दरअसल delhi high court में अपनी जमानत पर संजय सिंह वही भाषा बोलने लगा जो अरविंद केजरीवाल प्रेस के सामने बोलते हैं। कुछ नहीं मिला जी, कुछ भी तो नहीं मिला जी, रिकवरी नहीं हुई जी। इस मामले में delhi high court का मानना है कि रिकवरी होना आज की तारीख में इतना आसान भी नहीं है। दरअसल संजय सिंह के पास से 2 करोड़ रुपए बरामदगी का मामला है और संजय सिंह बस यही दलील दे रहे हैं कि बरामद तो कुछ हुआ ही नहीं। अब अरविंद केजरीवाल को सुनिए।
ये कोई पहला पहली बार तो है नहीं। आ, ये ये दिखाता है कि प्रधानमंत्री जी घबराए हुए हैं और ये उनकी घबराहट दिखाता है। ये पहली इंक्वायरी तो है नहीं, अभी तक 50 से ज़्यादा इंक्वायरी करा चुके हैं। कभी कहते हैं कि शराब घोटाला हो गया, कभी कहते हैं कि केजरीवाल ने बस घोटाला कर दिया, कभी कहते हैं कि केजरीवाल ने स्कूल घोटाला कर दिया, कभी कहते हैं केजरीवाल ने सड़कों का घोटाला कर दिया। इन्होंने 33 से ज़्यादा मेरे ऊपर केस करे।
और इन्होंने सारी छानबीन कर ली, सारी जांच कर ली। पिछले आठ साल से जब मैं दिल्ली का मुख्यमंत्री बना हूँ जब से, तब से ये जांच ही जांच किए जा रहे हैं, अभी तक तो कुछ मिला नहीं।
जी, केजरीवाल बार बार कह रहे हैं कि कुछ भी रिकवरी नहीं मिला जी, किसी के पास से कुछ भी नहीं मिला जी, हमें फंसाने की कोशिश की जा रही है। दरअसल संजय सिंह की जमानत खारिज होते ही केजरी फुदकने लगे। जंतर मंतर पर वो लेफ्ट पार्टियों के साथ प्रदर्शन करने लगे, उसमें congress तक ने उन्हें साथ नहीं दिया। आपने जंतर मंतर पर देखा होगा। यहां भी केजरी फुदक रहे हैं कि कुछ भी नहीं मिला जी, हमें फंसाने की कोशिश की जा रही है। आपने जंतर मंतर पर भी केजरी को भी सुना होगा। दरअसल ये सब तिलमिलाहट इसलिए कि संजय सिंह ने उन्हें पूरी तरह तबाह कर दिया है। संजय सिंह के जो दो गुर्गे माने जाते हैं, उनके पास से उनने high court में भी लोअर कोर्ट में स्वीकार कर लिया अदालत में जाकर के कि हमने संजय सिंह को दो करोड़ रुपए दिए हैं। उसमें दिनेश अरोड़ा तो सरकारी गवाह बन गया। दरअसल इसी दिनेश अरोड़ा के माध्यम से संजय सिंह पूरे आबकारी घोटाला, शराब घोटाले का वसूली करते और ईडी कह रही है कि यही मुख्य सरगना है। वो दिल्ली सरकार में ना होते हुए भी पूरा खेल कर रहे थे। दरअसल अन्ना आंदोलन में संजय सिंह की वो भूमिका नहीं थी जो ManishSisodia की थी, जो योगेंद्र यादवों की थी, प्रशांत भूषणों की थी, जो कुमार विश्वासों की थी। लेकिन सबसे ज्यादा सम्मान संजय सिंह लूट लिए। राज्यसभा का सपना कितने पत्रकारों ने देखा। दरअसल संजय सिंह के कंधे पर चढ़ करके केजरी ये पूरा शातिर खेल खेल रहे थे। दिल्ली सरकार में मंत्री ना होने के बावजूद संजय सिंह पूरे शराब घोटाले का को नियंत्रण कर रहे थे। अब इस मामले में दिल्ली high court और सुप्रीम कोर्ट भी गए। सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने चुनौती अपनी गिरफ्तारी को दी, सुप्रीम कोर्ट तक ने नहीं माना। दिल्ली high court पहले उनकी गिरफ्तारी की चुनौती को खारिज कर चुका हुआ है, जबकि वो कपिल सिब्बल जैसे लोगों के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, हाई, high court और सुप्रीम कोर्ट गए थे। ऐसे में 2020-21 के विवादित शराब नीति को वापस क्यों लिया अरविंद केजरीवाल ने, यह मामला भी पूरी तरह से फंस गया है। संजय सिंह पर ईडी ने इस आरोप को तथ्य के साथ पेश किया कि संजय सिंह गवाहों को धमकाता है, डराता है, संजय सिंह दबंग है और इसीलिए वो डराता है। अब महत्वपूर्ण साक्ष्य ये है कि ईडी ने कहा कि इतने महंगे महंगे वकील सुप्रीम कोर्ट तक में किए गए, यदि ये निर्दोष हैं तो इतने पब्लिक फंड से इतने महंगे वकील कैसे कर रहे हैं ये? सुप्रीम कोर्ट तक ने मनीष सिसोदिया को जमानत नहीं दी, संजय सिंह को कोई राहत नहीं दी। दरअसल संजय सिंह को यह पूरा सच समझ में आया तो उन्होंने कहा रिकवरी हुई नहीं, तो फिर रिकवरी कहां हुई? दरअसल सच यह है कि संजय सिंह ने यह साबित किया कि पैसे जो रिश्वत के आए हैं वो उसके पास नहीं है, और ईडी ये साबित नहीं कर पाई कि कि संजय सिंह के पास ही पैसे हैं। ईडी ने यह साबित तो किया कि संजय सिंह तक माल पहुंचे हैं, लेकिन ईडी यह साबित अभी नहीं कर पाई है कि संजय सिंह के पास ही माल है, तो फिर माल गया कहां? दरअसल आज की तारीख में कोई इतना मूर्ख भी नहीं कि पैसा इतनी मोटी रकम अवैध तरीके से अपने बैंक अकाउंट में ले। तो संजय सिंह लगातार ये कह रहे हैं कि पैसा हमारे पास आया, दिनेश अरोड़ा यदि कह रहा है तो हमारे पास पैसा क्यों नहीं है? तो क्या पैसा संजय सिंह के माध्यम से अरविंद केजरीवाल होते हुए पंजाब और गोवा तक पहुंचा? ईडी अब अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर यही साबित करना चाहती है। दरअसल यही वजह है कि संजय सिंह मुंह बंद रखे, इसलिए संजय सिंह के जेल में रहते केजरीवाल ने संजय सिंह का राज्यसभा की सदस्यता बढ़ा दी। गुप्ता जी की तो राज्यसभा की सदस्यता चली गई, इतने लोग राज्यसभा के लिए गिड़गिड़ाते रहे, चाहे वो कुमार विश्वास हों, प्रशांत भूषण हों, चाहे वो आशुतोष हों, लेकिन संजय सिंह को ही राज्यसभा क्यों मिला? यह बताता है कि पूरा जो आबकारी घोटाला है उसके पीछे संजय सिंह था, और संजय सिंह को इसीलिए, जिस संजय सिंह के लिए केजरी कहते थे, आपको याद होगा, केजरी कहते थे संजय सिंह के डर से ईडी के पैंट गीले हो जाते हैं।
ईडी ने चार्जशीट फाइल की जिसमें कहते हैं संजय सिंह का नाम डाल दिया चार्जशीट के अंदर। जब संजय सिंह ने धमकी दी मैं तुम्हारे ऊपर मुकदमा करूंगा, तो कहते गलती हो गई जी, गलती से नाम आ गया संजय सिंह का, गलती से अनुराग ठाकुर का नाम नहीं आया, गलती से संबित पात्रा का नाम नहीं आया, संजय सिंह का नाम कैसे आ गया? तो गलती से थोड़ी आया। प्रधानमंत्री कार्यालय ने बोला कि संजय सिंह का नाम डालो, उन्होंने संजय सिंह का नाम डाल दिया। उनको, उनको ये भरोसा नहीं था कि संजय सिंह ईडी को भी धमका देगा। ईडी पूरे देश में नोटिस जारी करती है, जिसको नोटिस मिलता है उसकी पैंट गीली हो जाती है। संजय सिंह ईडी को नोटिस जारी करते हैं और जब ईडी को नोटिस जारी करते हैं तो ईडी की पैंट गीली हो जाती है।
जिस ईडी के डर से दूसरों के पैंट गीले हो जाते हैं, उस ईडी का संजय सिंह के डर से पैंट गीले हो जाते हैं। तो फिर वो संजय सिंह इतना गिड़गिड़ा क्यों रहा है? दरअसल संजय सिंह पूरी तरह से इस लिहाज से भी फंस गया है कि संजय सिंह का 2008 का एक केस संजय सिंह के गृह जिले सुल्तानपुर का है, और सुल्तानपुर में 2008 मतलब 16 साल पुराने केस में यूपी पुलिस संजय सिंह को घसीट कर ले गई। आपको वीडियो आपने देखा होगा कि कैसे संजय सिंह को रेलवे से लेकर सुल्तानपुर गई, वहां संजय सिंह ने खूब ड्रामा करवाया, शेर आया शेर आया, लेकिन संजय सिंह के चेहरे आपने देखे होंगे कि क्या हाल था संजय सिंह का।
दरअसल संजय सिंह को अब यह समझ में आ गया है कि उसकी पूरी जिंदगी अब जेल में कटनी है। योगी बाबा उसे छोड़ने वाले नहीं हैं, उसके पुराने पूरे कई कुंडली निकालेंगे जैसे मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद और आजम खान के निकाले गए। संजय सिंह का कैसा रिकॉर्ड है ये दुनिया जानती है। इसी खौफ में संजय सिंह को अब यह लगता है कि इस आबकारी नीति में उसने तो कुछ पाया नहीं, तो फिर वो कैसे फंसा। तो संजय सिंह अपने बचाव में जो भी साक्ष्य देने लगा उससे केजरी की बर्बादी तय कर दी। लगभग साल भर से ज्यादा समय से ManishSisodia जेल में है, लेकिन उसने केजरी की परेशानी नहीं बढ़ाई। इसीलिए कहते हैं कि आपके पास मूर्ख दोस्त आपके लिए परेशानी का सबब बन सकता। तो अब ईडी ने केजरीवाल को 5 वारंट जारी किए थे, वो पेश नहीं हो रहा था। अरविंद केजरीवाल को लग रहा था ईडी जैसी संस्था उसे कैसे बुलाएगी, लेकिन केजरी जैसे लोगों के लिए ईडी ने दूसरी चाल चली, कोर्ट से वारंट डलवाया और 17 फरवरी को ईडी की अर्जी पर कोर्ट का वारंट है केजरीवाल को। तो जिस तरह से अपने बचाव में संजय सिंह ने दांव चले हैं, उसने केजरी की तबाही तय कर दी है। केजरी का जेल जाना तय हो गया है। तो जो कहा जा रहा था कि ManishSisodia के पास से रिकवरी में कुछ नहीं मिला जी, संजय सिंह के पास से कुछ नहीं मिला जी, तो क्या रिकवरी का पैसा केजरी तक पहुंच गया है? ईडी के पास इसके साक्ष्य हैं, इसीलिए ईडी रिकवरी संजय सिंह के पास से नहीं दिखा रही है और संजय सिंह ने यह साबित कर दिया कि उसके पास से रिकवरी नहीं दिखाई गई। तो रिकवरी कहाँ है? क्या पैसा अंतिम समय केजरीवाल तक पहुंचा और उसके बाद पंजाब और गोवा के चुनाव तक? यदि केजरी ईमानदार हैं, जो वो दावा करते हैं कि उन्हें फंसाया जा रहा है, आबकारी नीति वापस क्यों ली गई? यदि ईमानदार है तो देश के सबसे महंगे वकील लगातार केजरीवाल के गुरु घंट के, के चेलों को बचाने में लगी हुई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट तक से बचा क्यों नहीं पा रही है? मामला सिर्फ रिकवरी का फंस रहा है और संजय सिंह ने रिकवरी के दांव पेच में केजरी को उलझाकर उसकी तबाही तय कर दी है। तो इस मामले में बड़ा खेल होना है और सच यही है कि संजय सिंह ने अरविंद केजरीवाल की बर्बादी तय कर दी है। लोगों को इस बात की आस है कि केजरीवाल कब गिरफ्तार होगा, दूसरे नेताओं पर नहीं, क्योंकि केजरीवाल ने अपनी साख ऐसी बनाई है कि हर किसी को लगता है कि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी बहुत जरूरी है।
क्योंकि इतना बड़ा खेल अरविंद केजरीवाल ने किया। केजरीवाल ने नैतिकता के नाम पर बड़ा बड़ा ढोंग किया है, इसीलिए लोगों का गुस्सा इस बात को लेकर के है कि केजरीवाल का सच सामने आना चाहिए। जिस व्यक्ति ने कहा कि हम ईमानदार हैं, जिस व्यक्ति ने कहा कि हम दो कमरे के घर में रहेंगे, उसने आलीशान शीश महल बनवाए। जिसने कहा कि वो छोटी गाड़ियों में चलेगा, उसकी पूरी मंत्रिमंडल की अय्यासी देखिए, वो आदमी खुद को विधानसभा में कहने लगा कि वो दिल्ली का राजा है। इस बदलते केजरी ने भ्रष्टाचार की गंगोत्री में ऐसी डुबकी लगाई कि संजय सिंह अब उसे निकाल कर बाहर कर उसका सच बताने वाला है। ये वीडियो विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि आपको पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।